Welcome guys guys आप देख रहे हैं अपना एक care current update channel. I hope कि आप सारे अच्छे होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि हर बार की तरह मैं कोई ना कोई नया अपडेट लेके आता हूँ। आज मैं एक और नया अपडेट लेके आया हूँ। तो गाइस ये न्यू अपडेट जो है जॉब वैकेंसी का है। इसमें मैं आपको बता दूँ, the National Institute of Health and Family Welfare की तरफ से बहुत सारी पोस्ट निकली हैं। तो ये पोस्ट जो है ग्रुप सी, मल्टीटास्किंग स्टाफ और ग्रुप डी की पोस्ट है। तो बहुत सारे जो कैंडिडेट जो 8th पास हैं, 10th पास हैं या 12th हैं, तो उनके लिए ये भी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो जॉब ले सकते हैं। तो गाइस हम स्टार्ट करते हैं। आप जल्दी से मेरे चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। और बहुत सारे कैंडिडेट जो पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे रखो, जिससे कोई भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो इनको आपको भी सबसे पहले इन्फॉर्मेशन हो जाए। तो गाइज़ हम स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ ये National Institute of Health and Family Welfare, Baba Ganganath Marg, Munirka, New Delhi से ये नोटिस निकला, वैकेंसी नोटिस है जी। जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ और फैमिली वेलफेयर का जी एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है under the aegis of Ministry of Health Family and Welfare Department, Government of India. J apex technical institute है जो हेल्थ और फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम को प्रमोट करती है कंट्री में through education, training, research, evaluation, consultancy, advisory और स्पेशलाइज सर्विस। तो एप्लीकेशन जहाँ पे मांगी गई हैं, ठीक है, डायरेक्टर मांग रहा है National Institute of Health and Family Welfare का जो डायरेक्टर हैं from the city citizen of Indian जो लोग हैं उनसे ये में एप्लीकेशन मांगी जा रही हैं। ये एप्लीकेशन मांगी जा रही हैं ग्रुप सी पोस्ट के लिए, मल्टीटास्किंग स्टाफ और ग्रुप डी पोस्ट के लिए। इसमें मैं पोस्टें जो आपको बता दूं, पहले फार्मासिस्ट की पोस्ट है, ठीक है, एक ही पोस्ट है, लेवल 5 है इसका पे मैट्रिक्स, अनरिजर्व की पोस्ट है, रिसेप्शनिस्ट की पोस्ट है, स्टेनो ग्रेड ग्रेड थर्ड की पोस्ट है, 9 पोस्टें हैं इसमें, रिसेप्शनिस्ट की एक पोस्ट है, तो जो 9 पोस्ट हैं स्टेनोग्राफर की, इसमें अनरिजर्व की एक है, फिर इसके बाद एससी की 2 है, एसटी की एक है, ओबीसी की 3 है और ईडब्ल्यूएस की एक है। ऐसे ही असिस्टेंट स्टोर कीपर की, कॉपी होल्डर की, फीडर की, लेबोरेटरी अटेंडेंट की, एनिमल अटेंडेंट की और मल्टीटास्किंग स्टाफ की, बाकी वालों की एक ही एक है और मल्टीटास्किंग स्टाफ की 4 पोस्ट हैं। तो अकॉर्डिंगली इनकी जो कैटेगरी वाइज कितनी कितनी पोस्ट हैं वो भी बताई हुई हैं। ऊपर जो हमने पढ़ा स्टेनोग्राफर की, उसमें अनरिजर्व की एक पोस्ट थी, इसके अलावा अनरिजर्व OH की भी एक पोस्ट थी। OH का मीन्स कि जो पर्सन विद डिसेबिलिटी, जिसको हम बोलेंगे दिव्यांग, ठीक है, दिव्यांगजन, ठीक है। और locomotor disability O A O L V L O L J B O H में आते हैं। इसके अलावा अगर डिटेल में आपने इनके बारे में जानना है तो इनकी वेबसाइट जो है W W W dot N I H F W dot O R G से जान सकते हैं। और कंप्लीट एप्लीकेशन जो है जी आपकी कंप्लीट एप्लीकेशन पहुंच जानी चाहिए deputy director administration N I H F W above address पे छब्बीस फरवरी से पहले पहले। आगे हम बात करते हैं तो गाइस इसमें जो फार्मासिस्ट की पोस्ट है जो लेवल फाइव है, ठीक है। इसमें एज एटीन से ट्वेंटी फाइव चाहिए। एसेंशियल है डिप्लोमा चाहिए फार्मेसी में और रजिस्टर होना चाहिए उनकी फार्मेसी जो है फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया से, और डिज़ायरेबल है कि डिग्री फार्मेसी होनी चाहिए यूनिवर्सिटी या इक्विवेलेंट से। रिसेप्शनिस्ट की लेवल फोर पोस्ट है, इसकी टेन से एटीन से लेके थर्टी ईयर एज होनी चाहिए और इसमें मैट्रिक्स या फिर हायर सेकेंडरी मांगी हुई है, ठीक है। इसके अलावा सर्टिफिकेट चाहिए E P A V X का, टेलीफोन ऑपरेटर का, इनमें से किसी एक का होना चाहिए, बैचलर डिग्री या आर्ट्स में या साइंस में, ये डिज़ायरेबल है। स्टेनोग्राफर जो थर्ड ग्रेड पे है उनकी लेवल फोर है, नाइन वैकेंसी है। एसेंशियल चाहिए मैट्रिक या फिर इसके इक्विवेलेंट चाहिए। स्पीड चाहिए शॉर्ट हैंड की एट्टी वर्ड पर मिनट और टाइप राइटिंग पे फोर्टी वर्ड पर मिनट। इसके बाद जो पोस्ट नंबर फोर है वो है असिस्टेंट स्टोर कीपर की, इसमें एक पोस्ट है, एज है एटीन से थर्टी, एसेंशियल चाहिए मैट्रिकुलेशन चाहिए, ठीक है। इसके अलावा कॉपी होल्डर की एटीन से थर्टी और इसमें हायर सेकेंडरी चाहिए और नॉलेज होनी चाहिए हिंदी की। और जो फीडर है इसमें एटीन से थर्टी मैट्रिकुलेशन ही चाहिए। लेबोरेटरी अटेंडेंट एटीन से थर्टी ओबीसी वैकेंसी में ये चाहिए और इसमें मिडिल पास होना चाहिए अगर वो डिपार्टमेंटल पहले पे जॉब करता है। और अगर वो पहली बार जो फॉर्म फिल फिल कर रहे हैं पहली बार, ठीक है, फ्रेशर है कोई, तो इसके लिए मैट्रिकुलेशन। इसके बाद एनुअल अटेंडेंट जो है एटीन से थर्टी, इसमें ओबीसी चाहिए और प्राइमरी पास में 8th पास चाहिए। इसके अलावा आगे जो मल्टीटास्किंग स्टाफ है एटीन से थर्टी एज है, फोर वैकेंसी है, तो इसमें सेकेंडरी पास या मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए। इसके अलावा जो जनरल इंस्ट्रक्शन की बात करें, इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट जो है इसका जो फॉर्म है अवेलेबल है वेबसाइट पे, NIHFW की जो वेबसाइट है W W W dot N I H F W dot O R G पे आप इसको वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो और सबमिट कर सकते हैं। डली फील्ड एग्जामिनेशन फॉर्म जो है, एप्लीकेशन फ़ीस और सारे नेसेसरी डॉक्यूमेंट जो आप मीन्स के फॉर्म प्रिंट करके बाकी डॉक्यूमेंट इसके साथ स्टिच करके एनवलप में डाल के आप इसको भेज सकते हैं। जो क्रूशियल एज है, एज लिमिट जो हमने ऊपर पढ़ी वो कितनी जितनी भी दी है वो अकॉर्डिंगली ये देखी जाएगी एक सात टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को, ठीक है। बाकी एज रिलैक्सेशन जो है S C S T O B C के लिए, दिव्यांगजन के लिए, एक्स सर्विसमैन और डब्ल्यू एस के लिए तो है ही है। इसके अलावा वो जो कैंडिडेट जो पहले से जॉब करते हैं government, semi government, P S U, autonomous body के, वो प्रॉपर चैनल के थ्रू भी भर सकते हैं फॉर्म। और केवल फॉर्म फिल करना ये ज़रूरी नहीं है, इसके लिए रिटन एग्जामिनेशन होगा, स्किल टेस्ट होगा जो मेरिट में आएंगे, ठीक है। इसके अलावा आगे हम बात करें जो कैंडिडेट है उनको न्यू पेंशन स्कीम के अकॉर्डिंगली लगाया जाएगा। जो गवर्नमेंट जॉब है guys, how to apply, apply करने के लिए इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो है वो पोस्ट को अप्लाई करें, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करें और एप्लीकेशन जो है उसमें फ़ीस इनकी टू हंड्रेड बताई हुई है। ये क्रॉस इंडियन पोस्टल ऑर्डर या डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा आप ले सकते हैं। फेवर होना चाहिए डायरेक्टर के फेवर में, डायरेक्टर फेवर। ये एड्रेस है जो मैं अभी आपको बता दूं आपने किस एड्रेस पे जो भेजना है। Director the animal national institute of health and family welfare new Delhi, payable at New Delhi. इसके अलावा कोई भी फीस नहीं है एस सी, एस टी, दिव्यांगजन या फीमेल कैंडिडेट के लिए या फिर डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए जो फीस से एग्जाम्पशन है, ठीक है। इसके अलावा कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म जो है इसकी attested, duly attested copy education qualification की और जो belonging S C, S T, O B C, दिव्यांगजन, एक्स सर्विसमैन, ठीक है, सर्टिफिकेट सारे लगाने हैं। तो आपने ये पहुंच जानी चाहिए सारे सर्टिफिकेट डेप्टी डायरेक्टर मीन्स एड्रेस मैं आपको बता दूं, ये एड्रेस है इसका, deputy director administration national institute of health and family welfare, Baba Ganganath Marg, Munirka, new Delhi one one zero zero six seven. यह छब्बीस फरवरी तक पहुंच जाना चाहिए। इसके साथ साथ जो अब आप फॉर्म मीन्स की फॉर्म फिल करोगे, इन्वॉल्व पे आपने पहले लिख देना application for the post of, नाम लिखना पोस्ट का, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। और ये भी ज़रूरी है कि एप्लीकेशन जब आप यूज़ कर रहे हो तो एक पोस्ट के लिए, अगर आपने ज़्यादा करनी है तो एप्लीकेशन आप phone more than one post, एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई अप्लाई करोगे तो वो रिजेक्ट की जाएगी, ठीक है। तो गाइज़ यही था नया अपडेट जो मैं आपको बताना चाहता था। गाइज़ इसकी जो पीडीएफ है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। Thank you guys.